मैं आप लोगों को Class 8 का पाठ Bharat Ki Khoj, इसका फिफ्थ पार्ट है भारतीय संस्कृति की निरंतरता, सिंधु घाटी सभ्यता के तहत है यह भारतीय संस्कृति की निरंतरता। इसका मैं फुल Explanation करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं Class 8 वसंत और Bharat Ki Khoj का बहुत सारा वीडियो बना चुकी हूँ। उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं। भारतीय संस्कृति की निरंतरता, मतलब हमारी जो संस्कृति है, भारतीय संस्कृति, वह आज तक क्यों बनी हुई है, इसका क्या कारण है, इसके बारे में इसमें दिया गया है। तो हमें आरंभ से ही एक ऐसी सभ्यता और संस्कृति की शुरुआत दिखाई पड़ती है जो तमाम परिवर्तनों के बावजूद भी आज बनी हुई है। तो इस पाठ में नेहरू जी यह बताना चाह रहे हैं कि हमें आरंभ से ही, मतलब शुरू से ही एक ऐसी सभ्यता और संस्कृति की शुरुआत दिखाई देती है। तो हमारी जो सभ्यता है और संस्कृति जिसकी शुरुआत हुई थी उसमें बहुत सारे परिवर्तन आए थे। परिवर्तन मतलब हम हमारे देश पर बहुत बार क्या हुआ, विदेशी आक्रमण हुआ। कई बार जो है इंग्लैंड वाले आकर यहाँ पर जो है अंग्रेज आक्रमण किए। कई बार और जो है और लोगों ने इस देश पर आक्रमण किया। तो क्या हुआ, हमारे देश की जो संस्कृति है उसको उन लोगों ने क्या किया, धूमिल करना चाहा, हमारी संस्कृति को छीनना चाहा। लेकिन हमारी संस्कृति आज भी बनी हुई है। काफ़ी परिवर्तन वो लोग करना चाहा, लेकिन हमारे जो ऋषि मुनि थे, हमारे देश में ऐसे भी महान लोग थे जिन्होंने अपनी संस्कृति को बनाए रखा। तो इसी बात को यहाँ पर कहा गया है कि तमाम परिवर्तनों के बावजूद आज भी हमारी सभ्यता और संस्कृति बनी हुई है। इसी समय मूल आदर्श आकर ग्रहण करने लगते हैं और साहित्य और दर्शन, कला और नाटक तथा जीवन के और तमाम क्रियाकलाप इन आदर्शों और विश्व दृष्टि के अनुकूल चलने लगते हैं। तो क्या हुआ, जब हमारे हमारी सभ्यता और संस्कृति का विकास हुआ तो क्या हुआ, जब सभ्यता और संस्कृति का विकास होता है तो उस समय क्या होता है, साहित्य, दर्शन, कला और नाटक, इन सारे क्षेत्र में क्या हुआ, सारे क्षेत्र जो है आ, सारे क्षेत्र मतलब उसमें अच्छा विकास हुआ और तमाम क्रियाकलाप इन आदर्श और विश्व दृष्टि के अनुकूल चलने लगे। और जो भी क्रियाकलाप होना चाहिए, जो भी सभ्यता और संस्कृति के तहत मनुष्य को जीना चाहिए, किस तरह से मनुष्य का आदर्श है, जैसे कि आप रामायण पढ़ेंगे, महाभारत, तो किस तरह से पांडव, जैसे आप लोग जानते होंगे कि कौरव और पांडव जो है किस तरह से दोनों में युद्ध हुआ था, उसी तरह राम रावण में युद्ध हुआ था। लेकिन क्या हुआ, क्यों हुआ युद्ध? क्योंकि जो रावण था वह आदर्श पर नहीं चला था, उसके अंदर क्या था, दुर्गुण था, दुर्विचार था, सद्विचार उसके अंदर नहीं था, तो उसके कारण क्या हुआ, युद्ध हुआ। तो इसी तरह जो है महाभारत में भी पांडव को जमीन नहीं दिया गया, सुई के नोक के बराबर भी जो उसको रहने की जगह नहीं दिया गया, तो क्या हुआ, इसके कारण युद्ध हुआ। तो इन सब आदर्श जो है हमारे जीवन में कुछ आदर्श भी हैं, वह सब टिका हुआ है, क्योंकि हमारी संस्कृति और सभ्यता जो है अभी तक चल रहे हैं, तो आदर्श के कारण ही हमारी सभ्यता और संस्कृति अभी तक चल रहे हैं। इसी समय उस विशिष्टतावाद और छुआछा छुआछूत की प्रवृत्ति का आरंभ दिखाई पड़ता है, जो बाद में बढ़ते बढ़ते असह्य हो जाती है। तो यहाँ नेहरू जी बता रहे हैं कि क्या हुआ, इसी समय कुछ विशिष्टतावाद और छुआछूत, मतलब ऊंची जाति के लोग और कुछ नीची जाति के जो लोग माने जाते हैं, उस उसका वहाँ पर व्यवस्था किया गया, क्योंकि समाज को चलाना था। उस समय ऐसी परिस्थिति आ गई थी, तो परिस्थिति के अनुसार क्या हुआ, परिस्थिति ऐसी आ गई थी कि जो बड़े लोग थे, जो ऊंचे माने जाते थे, जमींदार राजा महाराजा थे, वे कोई जो है छोटे मोट छोटा मोटा काम नहीं करना चाहते थे, जैसे खेती का काम करना, चप्पल जूता सीना, और भी जो होता है जैसे गंदगी साफ करना, यह सब काम वो लोग नहीं करना चाह रहे थे। तो क्या हुआ, उसी समय क्या हुआ, ऊंचे जाति और नीचे जाति के लोगों का वहाँ पर जाति व्यवस्था की गई उस समय, ताकि समाज को एक दिशा मिल सके, समाज किस तरह से आगे बढ़ सके, तो इसके लिए यह सब किया गया। तो इसी बात को इसमें दिया गया है कि इसी समय उस विशिष्टतावाद और छुआछूत की प्रवृत्ति का आरंभ दिखाई पड़ता है, जो बाद में बढ़ते बढ़ते असह्य हो गए जाती है, और यही प्रवृत्ति आधुनिक युग की जाति व्यवस्था है। मतलब अभी भी जो हम लोग देख रहे हैं, किसी को कहते हैं कि यह निम्न जाति का है, किसी को कहते हैं कि ये उच्च जाति का है। जैसे ब्राह्मण, राजपूत पूत हैं, कायस्थ हैं, इन लोगों को हम लोग ऊंची जाति का मानते हैं, और उससे जो नीचे हैं उसको हम लोग नीची जाति का मानते हैं। उससे भी नीचे जो होते हैं हरिजन हुआ और भी जो होते हैं उनको हम लोग बहुत निम्न जाति का मानते हैं। तो यह सब क्या है, यह शुरू से ही एक ऐसा समय आया जिसमें जाति व्यवस्था किया गया।
यह लेकिन क्या हुआ, जाति व्यवस्था तो किया गया, लेकिन यह जिसको नीची जाति का नाम दिया गया उसको सहन नहीं हो सका कि उसको कोई नीची जाति का लोग कहे। ऊँची जाति का लोग को तो बहुत खुशी मिली, क्योंकि उसको तो ऐसा लगा कि चलो हम ऊँचे जाति के हैं, ऐसा उसके अंदर अहंकार आ गया। लेकिन जिसको लोग निम्न जाति के लोग बनाया गया तो उनके अंदर जो है बर्दाश्त करने की शक्ति खत्म हो गई, बहुत ही मतलब असहाय लगने लगा, उनको बर्दाश्त नहीं हुआ कि हमें निम्न जाति का लोग क्यों कहा जाता है। यह व्यवस्था एक खास युग की परिस्थिति के लिए बनाई गई। तो आप लोगों को मैं बता चुकी हूँ कि यह जो व्यवस्था किया गया था, ऊँची जाति नीची जाति के लोगों का जो व्यवस्था किया गया था, यह एक परिस्थिति वश किया गया था। परिस्थिति उस समय ऐसी आ गई थी कि बड़े जो राजा महाराजा थे वो कुछ करना नहीं चाहते थे, तो उसी के अनुसार समाज को चलाने के लिए यह सब व्यवस्था किया गया ताकि जो है खेती का काम हो सके, छोटा मोटा जो सफाई का काम हो सके। तो इन सब के लिए जो बड़ी जाति और छोटी जाति बनाया गया। इसका उद्देश्य था उस समय की समाज व्यवस्था को मजबूत करना। मतलब उस समय ऐसा समाज में ऐसा हो गया था कि समाज की व्यवस्था को मजबूत बनाना भी जरूरी था और उसको शक्ति और संतुलन प्रदान करना था कि समाज अगर समाज अगर हम बनाते हैं तो उसमें शक्ति भी होना चाहिए, संतुलन बनना बना रहना चाहिए। तो एक परिस्थिति थी जिसके अनु के लिए लोगों को ऐसा करना पड़ा, किंतु बाद में यह उसी समाज व्यवस्था और मानव मन के लिए कारागृह बन गई। लेकिन क्या हुआ, धीरे धीरे जो है लोगों के अंदर जिसको निम्न जाति के लोगों की संज्ञा दी गई, उन्हें निम्न जाति कहा गया, तो क्या हुआ, उनके मन को गहरा ठेस लगा और उनको घुटन होने लगा। ऐसा लगता था जैसे कि जेल के अंदर किसी को बंद कर दिया जाए, कारागृह में बंद किया जाए तो कैसे लोग छटपटाने लगते हैं, उसी तरह से जिसको निम्न जाति का संज्ञा दिया गया तो काफ़ी समय तक उन लोगों के मन में कुंठा रहा, चिंता बनी रही और बहुत ही मतलब उनके मन को सहन नहीं हो पाया कि हमें निम्न जाति का लोग क्यों कहा जाता है, क्योंकि निम्न जाति के लोगों के साथ अत्याचार जुल्म भी जो बड़े जाति के लोग थे, ऊँचे जाति के लोग जो विशिष्टतावाद वाले थे, वो वो लोग क्या करते थे, निम्न जाति के लोगों के ऊपर जुल्म करते थे, अत्याचार करते थे। तो यह सब एक तरह से उन लोगों को बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था। फिर भी यह व्यवस्था लंबे समय तक बनी रही। लेकिन क्या हुआ, कितना भी कुछ हुआ, लेकिन जो शुरुआत में बनाया गया और निम्न जाति और ऊँची जाति का, वह अभी तक देखिए बनी हुई है।
उस ढांचे के भीतर बंधे रहते हुए भी सभी दिशाओं में विकास करने की मूल प्रेरणा इतनी प्राणवान थी कि उसका प्रसार सारे भारत में और उससे आगे बढ़कर पूर्वी समुद्रों तक हुआ। तो इसमें बताया जा रहा है कि ये फिर भी यह व्यवस्था जो है, जो निम्न जाति और ऊंच ऊंचे जाति का जो अलग अलग विभाग कर दिया गया तो वह काफ़ी समय तक बनी रही और उस ढांचे के भीतर नीची और ऊंची जाति में बंधे रहते हुए भी सभी दिशाओं में विकास करने की मूल प्रेरणा इतनी प्राणवान थी। मतलब इतना होने के बाद क्या हुआ, काफ़ी लोगों के अंदर जो है प्राणवान हो गई, मतलब प्रेरणा इतना हो गया कि वह काफ़ी ताकतवर हो गया। अभी भी देखिएगा जो पहले बना दिया गया है वह अभी भी नहीं टूट रहा है, यह व्यवस्था अभी भी चलती आ रही है। तो उसी को इसमें इस तरह से लिखा गया है कि उसका प्रसार सारे भारत में और उससे आगे बढ़कर पूर्वी समुद्रों तक हुआ। तो यह जो ऊंची जाति और नीची जाति के के लोगों का जो अलग अलग विभाग बना दिया गया वह काफ़ी समय तक रहा और भारत में भी और उससे आगे बढ़कर पूर्वी समुद्रों तक हुआ। और आज तक यह जाति पाति छुआछूत की भावना जो है चली आ रही है। अब आगे बता रहे हैं कि इतिहास के इस लंबे दौर में भारत अलग थलग नहीं रहा। मतलब इतिहास का जो यह लंबा दौर जो चला है, जो काफ़ी समय से हजारों हजार वर्ष से जो हमारी भारतीय संस्कृति और सभ्यता है, तो इस लंबे दौर में भारत अकेला नहीं रहा है। ईरानियों और यूनानियों से चीनी और मध्य एशियाई तथा अन्य लोगों से उसका संपर्क बना रहा। तो यह जो भारत है अकेला ही नहीं रहा, उसके साथ कौन कौन देश के लोग रहे, जैसे ईरान के, यूनानियों, यूनानी, चीनी और मध्य एशियाई तथा अन्य लोगों से इनका भारत का संपर्क बराबर बना रहा। तीन चार हजार वर्ष का यह सांस्कृतिक विकास और इसका अटूट सिलसिला अद्भुत है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि तीन चार हजार वर्ष का जो यह सांस्कृतिक विकास हुआ है, यह जो हमारी पुरानी संस्कृति है और इसका अटूट सिलसिला अद्भुत है और यह सिलसिला अभी तक चलता आ रहा है, यह और यह अद्भुत और अनोखा है। तो बच्चों, आशा है कि आप लोगों को यह सारा पाठ समझ में आ गया होगा कि भारतीय संस्कृति की निरंतरता, मतलब यह जो हमारी भारतीय संस्कृति है, यह निरंतरता मतलब अभी तक यह संस्कृति बनी हुई है, कितना इसमें परिवर्तन हुआ, कितने लोगों ने यहाँ पर जो है आकर के आक्रमण किया, फिर जाति व्यवस्था बनाया गया, निम्न जाति के लोग, ऊंचे जाति के लोग, क्योंकि समाज को चलाना था तो यह सब करना ही पड़ा। लेकिन नीची जाति के जो लोगों को नीची माना गया, उनको यह सहन नहीं हो सका, बर्दाश्त नहीं हो सका। लेकिन इतना कुछ होने के बाद भी इसमें कुछ परिवर्तन नहीं हुआ, क्योंकि उस समय ऐसा स्थिति आ गया था कि जाति समाज को चलाने के लिए जाति व्यवस्था बनाना पड़ा। क्योंकि अगर आप समाज को चलाते हैं तो समाज में बहुत सारे ऐसे काम हैं, जैसे खेती करना जैसे सफाई का काम हुआ, जूता चप्पल सीने का काम हुआ, बहुत तरह के ऐसे काम होते हैं जिसमें अलग अलग जो है जाति का व्यवस्था किया गया ताकि समाज आगे बढ़ सके, संतुलन हो सके। लेकिन नीची जाति के जो लोग थे उनको यह सब बर्दाश्त नहीं हो सका, लेकिन फिर भी यह सिलसिला अभी तक चल चलता आ रहा है। तो आशा है बच्चों आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल devz nagri को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।